Hello everyone, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मैं हूं करीना, आप सबकी ईवीएस एडुकेटर स्टूडेंट्स, और स्वागत करती हूं आपका Magnet Brains के चैनल पर। स्टूडेंट्स, आज हम chapter 7 की एक्सरसाइजेस स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता देती हूं कि Magnet Brains आप सभी को प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक की free and high quality education. जी बिल्कुल हाँ स्टूडेंट्स, इंग्लिश मीडियम चैनल पर आप सभी के लिए CBSE बोर्ड के सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। इसके साथ साथ हमारा एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां पर आपको मिल जाएंगे क्लासेस 6 से लेकर क्लास 12 तक की सारी की सारी videos with 5 other state boards. वो 5 स्टेट बोर्ड्स कौन से हैं वो भी बता देती हूँ students. MP board, Bihar board, Delhi board, UP board and Rajasthan board. तो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है भाई, आपके जितने भी फ्रेंड्स, रिलेटिव्स या फिर सिबलिंग्स जो हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, है ना, उन सभी को इस हिंदी मीडियम चैनल के बारे में बता देना है एंड वहां पर ज्वाइन करवा देना है ताकि उनको भी एजुकेशन का पूरा प्रॉफिट मिलता रहे। ठीक है, साथ में आप सभी के लिए फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, जैसे कि वैदिक मैथ्स एंड स्पोकन इंग्लिश, जिसमें डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। एग्जाम टाइम में आपको फुल क्रैश कोर्स भी कवर करवाया जाता है। साथ में E-Notes एंड ई बुक्स का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना मत भूलिएगा। ऑलराइट, तो चलिए शुरू करते हैं हम इस चैप्टर से, चैप्टर की एक्सरसाइजेस से स्टूडेंट्स। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है। ठीक है, जितने स्टूडेंट्स वॉच करें जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनके साथ मिलकर आप इन एक्सरसाइजेस को सॉल्व करो। ठीक है, सो पूरे वीडियो में आपको क्या करना होगा, फोकस करना होगा, बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है एंड स्कोर को नोट करते चलना है कि भाई आप इन एक्सरसाइजेस को सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। ठीक है, वीडियो के एंड में मुझे अपना स्कोर बताना भूलिएगा मत। ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइजेस से। चलिए, chapter 7 है भाई water a precious gift. ये एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। ठीक है, मैं आप सभी को समझा चुकी हूँ water के बारे में कि भाई water कितना ज़्यादा प्रीशियस है, है ना, एंड सबसे ज़्यादा यूजफुल एंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम ये सब समझ चुके हैं। अगर आपने एक्सप्लेनेशन पार्ट्स नहीं देखे तो जाकर जल्दी से वॉच कर लो, वो मिस मत करिएगा। ठीक है, सबसे पहले आपको एक्सप्लेनेशन ही वॉच करना है, उसके बाद ही आप एक्सरसाइज को सॉल्व कर पाएंगे, राइट। सो चलिए अब स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज से। स्टूडेंट, सबसे पहले आपको पेज नंबर 98 पर आना है। ठीक है, ये लेटेस्ट रिफ्लेक्ट का जो एक क्वेश्चन है, ठीक है, ये पार्ट राइट से हम स्टार्ट करेंगे। एंड सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, हम अच्छे से रीड करेंगे, ठीक है, स्लोली स्लोली इसे अंडरस्टैंड करेंगे एंड हम इसे सॉल्व करेंगे, राइट। चलिए, so you waited for rain and watched how raindrops fell to the ground. So भाई आपने वेट किया, किसके लिए वेट किया भाई? बारिश के लिए, है ना। एंड वो सारी बारिश की बूंदों को क्या किया भाई, वॉच किया, ऑब्जर्व किया, ठीक है, कि वो बारिश की बूंदें कैसे ग्राउंड पर गिर रही हैं। ठीक है, क्या वो स्लो हैं, क्या वो फास्ट है, क्या वो रेन ड्रॉप्स बड़ी है, क्या वो रेन ड्रॉप्स छोटी है। सो भाई हमने बारिश का वेट किया, अच्छे से वॉच किया रेन ड्रॉप्स को, है ना। और फिर you collected rain water and observed it was clean और डर्टी। ठीक है, सो हमने बारिश के पानी को कलेक्ट भी किया, ठीक है, और वो जो बारिश का पानी था हमने उसमें ऑब्जर्व किया कि भाई क्या वो बारिश का पानी भाई क्लीन है या फिर डर्टी है, ठीक है। You saw what happened to the rainwater that fell in different places, है ना। उसके बाद हमने ये भी देखा कि भाई क्या हुआ उस बारिश के पानी को जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे गिर रहा था, ठीक है। Now write a few lines on your observations of the rain. अब भाई आपने जो भी सारी चीजें ऑब्जर्व करी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, वो हमें लिखनी है सारी ऑब्जर्वेशंस, ठीक है। So we have to write few lines, हमें कुछ लाइंस लिखनी है कि भाई हमने क्या चीजें ऑब्जर्व की है, हमारी क्या ऑब्जर्वेशंस थी इस बारिश को लेकर, वो सारी ऑब्जर्वेशंस है ना वो हमें लिखना है आंसर में, ठीक है। कि भाई जब बारिश फॉल हो रही थी, जो रेन ड्रॉप्स फॉल हो रही थी वो कैसी थी, है ना, रेन ड्रॉप्स का साइज कैसा था, है ना। और फिर उसके बाद जो हमने रेन water कलेक्ट किया, क्या वो रेन water क्लीन था, डर्टी था, ठीक है। और ये बारिश का पानी जब डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पर फॉल हो रहा था, सो भाई हमारी क्या ऑब्जर्वेशंस थी, ठीक है। स्टूडेंट्स जैसे कि यहाँ लिखा है कि you saw what happened to the rain water that fell in different places, वो बारिश के पानी को क्या हुआ जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पर गिर रहा था, राइट। सो ये सारी चीजें जो हमने ऑब्जर्व की है, है ना, वो हमें उस पर बेस्ड लाइंस लिख लेनी है कुछ, ठीक है, कि हमारे ऑब्जर्वेशंस क्या थी। तो चलिए मैं आपको एग्जांपल बता देती हूँ। Some drops can be big and fall fast. भाई कुछ ड्रॉप्स, कुछ बारिश की बूंदें कैसी हो सकती है, बिग, ठीक है, कुछ बारिश की बूंदें बड़ी हो सकती है, राइट स्टूडेंट्स, है ना, ऐसे हो सकती है। और वो बारिश कैसी हो सकती है भाई, फास्ट हो सकती है, है ना, बहुत ज्यादा तेज बारिश हो सकती है और बड़ी बड़ी बूंदें हो सकती है, राइट, बिल्कुल ऐसे ही। While others are small and fall slowly, पर कुछ बूंदें कैसी हो सकती है स्टूडेंट्स, स्मॉल हो सकती है और धीरे धीरे गिरेंगी, राइट। ये मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेनेशन में समझा ही चुकी हूँ, ठीक है, बट स्टिल हम आंसर, अ, भाई फाइंड आउट कर रहे हैं, सो हम ये सारी चीजें वापस से समझेंगे, ठीक है। तो भाई कुछ रेन ड्रॉप्स कैसी हो सकती है, स्मॉल हो सकती है, कुछ हो सकती है बिग, ठीक है। लेकिन जो स्मॉल ड्रॉप्स होती है, जो बारिश की बूंदें छोटी होती है, ठीक है, वो धीरे धीरे फॉल होती है, ठीक है। उसकी जो बारिश की स्पीड होती है कैसी होती है, स्लो होती है। You might collect rainwater in a bucket and see that it was clean because it came from the clouds. ठीक है, अगर आप टेरेस पर जाएं, ठीक है, और ओपन स्पेस में बिल्कुल आसमान के नीचे आप एक बकेट को रख दें, ठीक है, आपने टेरेस पे, आप टेरेस पर जाते हैं, एक बकेट ले जाते हैं और पूरे खुले आसमान के नीचे एक बकेट रख देते हैं, ठीक है, तो वो जो बारिश का पानी कलेक्ट होगा बकेट में, आप जब उस बकेट को लाएंगे और देखेंगे तो वो पानी पूरा आपको क्लीन मिलेगा, ठीक है। क्यों क्लीन मिलेगा? क्योंकि वो डायरेक्टली आसमान से नीचे आ रहा है, ठीक है, नीचे भाई जो पानी कलेक्ट हो रहा है वो सीधा बकेट में कलेक्ट हो रहा है, राइट? सो आपको वो जो पानी है वो एकदम क्लीन नजर आएगा because it came from the clouds directly. ठीक है, वो जो बारिश की बूंद है वो डायरेक्टली कहाँ से आएंगे? क्लाउड से, right? So when rain fell on the ground, some went into the soil and some made little puddles. और कुछ जो बारिश की बूंदें डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे गिरेंगी, कहाँ कहाँ जाएंगी वो? कुछ जाएंगी ग्राउंड में, ठीक है, ग्राउंड मतलब कि जो रोड्स है, और कुछ बारिश की बूंदें रोड्स पर गिरेगी, ये रोड्स एब्जॉर्ब कर लेंगे पानी को। कुछ ग्राउंड में गिरेगी तो ग्राउंड एब्जॉर्ब कर लेगा उस पानी को, राइट? क्योंकि भाई धरती माता को भी पानी चाहिए, क्योंकि जो लैंड है भाई ड्राई हो जाता है, है ना, बहुत जब गर्मी होती है, जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, सूरज की हीट की वजह से ये जो लैंड है भाई ड्राई हो जाता है, तो लैंड को भी पानी चाहिए रहता है, है ना। तो स्टूडेंट्स ये जो water, ये जो रेन water है, ये डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे गिरेगा, जैसे कि ग्राउंड में कुछ पानी कहाँ चला जाएगा, सॉइल में, मिट्टी में जाकर मिल जाएगा, ठीक है। एंड कुछ कहाँ चला जाएगा भाई, कुछ गड्ढों में चला जाएगा, कि रोड पर जो पडल्स होते हैं, ग्राउंड में कुछ पडल्स होते हैं, छोटे छोटे से जो खड्डे, ये जो गड्ढे होते हैं जिनमें पानी भरा होता है, उन्हें हम कहते हैं पडल्स। तो वो पानी थोड़ा पडल्स में कलेक्ट हो जाएगा, थोड़ा पानी भाई सॉइल में जाकर मिल जाएगा, है ना। एंड कुछ पानी तो भाई ग्राउंड के नीचे कलेक्ट हो जाएगा, राइट। कुछ पानी लेक में जाएगा, कुछ पॉन्ड में, है ना। सो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे जाकर पानी कलेक्ट हो जाएगा, राइट। एंड भाई स्टूडेंट्स जैसे मैंने बताया था कि पानी क्लीन भी हो सकता है, पानी डर्टी भी हो सकता है, है ना। अगर वो पानी किसी ऐसी जगह को टच करते हुए आ रहा है जहां पर बहुत ज्यादा डर्ट है, है ना, जहां पर बहुत ज्यादा डस्ट है, तो वो पानी फिर कैसा रहेगा भाई, डर्टी होगा, ठीक है। अगर जो पानी है, सपोज स्टूडेंट्स कि भाई रूफ है आपके घर का, मतलब जो आ, ये जो होता है, ये रूफ होता है घर का, अगर पानी यहाँ से आएगा, ठीक है, तो हो सकता है इस रूफ पर क्या हो, बहुत सारे डस्ट हो, ठीक है। एक और बार मैं आप सबको बता देती हूँ, ये देखिए, सपोज स्टूडेंट्स ये जो रूफ है यहाँ पर पानी कलेक्ट हो रहा है, ठीक है, और अगर इस रूफ पर क्या होगी, बहुत ज्यादा डस्ट होगी, ठीक है, बहुत ज्यादा डस्ट होगी, सो पानी जब नीचे गिरेगा तो कैसा होगा, वो डर्टी होगा, ठीक है, वो क्लीन नहीं होगा, क्योंकि वो पानी किसको टच करते हुए नीचे आ रहा है भाई, डस्ट को, पोल्यूशन को, है ना। सो जब पानी डस्ट को, पोल्यूशन को टच करेगा सो वो पानी कैसा हो जाएगा, डर्टी। लेकिन जो पानी डायरेक्टली क्लाउड से आ रहा है सो वो क्लीन होगा, ठीक है स्टूडेंट्स, समझ गए आप सब?
तो भाई आपको भी अपनी ऑब्जर्वेशंस, आपने क्या ऑब्जर्व किया जब आपके यहाँ बारिश हुई, आपने कैसे ऑब्जर्व किया है, कैसी थी रेन ड्रॉप्स, कैसी थी स्पीड बारिश की, है ना, वो पानी कैसा था, डर्टी था, क्लीन था, वो कौन से डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पर जाकर कलेक्ट हुआ, ये सारी ऑब्जर्वेशंस आपको ऐसे आंसर में बतानी है। ये आपका एग्जाम्पल था जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, राइट। सो आई होप आप सब भी ऐसे ही लिख लेंगे, ठीक है। सो स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन टू पर आ जाते हैं। क्वेश्चन टू क्या कह रहा है सबसे पहले समझ लेते हैं। यू फाउंड आउट, भाई क्या फाइंड आउट किया है हमने, you found out the name and some information about a stream, river, well, pond और लेक नियर योर प्लेस। भाई स्टूडेंट्स चैप्टर में गिवन था कि भाई आपको कहीं सिटी में ऐसी जगह पर जाना है जहाँ पर आपके सिटी में या फिर विलेज में क्या हो, स्ट्रीम हो, रिवर हो या लेक हो, है ना, वहाँ जाकर उस लेक का या रिवर का नाम पता लगा लेना है, ठीक है। एंड कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करनी है, लेक के आसपास क्या है, रिवर के आसपास क्या है, जहाँ भी आप जा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको ऑब्जर्व करनी थी, right. You found out the name and some information, आपको नेम फाइंड आउट करना था और कुछ इंफॉर्मेशन फाइंड आउट करनी थी, है ना, कि भाई आपके सिटी में अगर स्ट्रीम, रिवर, वेल, पॉन्ड और लेक है, है ना, जहां भी आप रहते हैं उसके आसपास, वहां पर आपको जाना था और लेक या रिवर के नाम पता करने थे और कुछ इन्फॉर्मेशन पता लगानी थी, राइट। ये आपको बोला गया था, है ना। So write in a few lines, आपको कुछ लाइंस लिखनी है। Is this water used for drinking, क्या वो जो water है, वो जो लेक water है, जो वो रिवर का पानी है, है ना भाई, क्या उसे ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए यूज किया जाता है? If yes, how is this water carry to your home? अगर हाँ, अगर वो पानी ड्रिंकिंग के लिए यूज होता है, सो वो पानी, वो नदी का या फिर वो लेक का पानी आपके घरों में कैसे आता है? If it is not used, अगर वो पानी ड्रिंकिंग के लिए नहीं यूज किया जाता है तो क्यों नहीं यूज किया जाता है, वाई नॉट, है ना, was it used in the past, ठीक है। सो आपको ये कुछ इंफॉर्मेशन पता लगानी है, ठीक है। आपको मैंने ऑलरेडी चैप्टर में भी एक्सप्लेन कर दिया था कि स्टूडेंट्स आपको जाना है अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ या अपने एल्डर्स के साथ, ठीक है। आपके घर के आसपास कोई भी लेक हो, रिवर हो, स्ट्रीम, पॉन्ड, वहाँ जाकर आपको उस जगह का नेम पता करना है, भाई लेक का नेम क्या है, रिवर का नेम क्या है, एंड कुछ इन्फॉर्मेशन आपको पता लगानी थी, है ना। एंड मैंने आपको ड्राइंग भी बोला था कि भाई ड्राइंग भी आपको बनानी है, राइट। सो आई होप कि आपने मेरा एक्सप्लेनेशन वीडियो देखा हो तो आपको याद आ रहा होगा, ठीक है। सो इसमें भी आपको वही होमवर्क भाई मिला है एंड कंप्लीट करना है ऐसे, ठीक है, कि भाई ये जो पानी है, लेक का पानी, क्या ऐसे यूज़ किया जाता है ड्रिंकिंग के लिए, है ना। अगर किया जाता है तो वो पानी घरों में कैसे आता है, अगर नहीं किया जाता है तो क्यों नहीं किया जाता है, क्या वो पानी पास्ट में पहले यूज़ किया जाता था ड्रिंकिंग के लिए, ठीक है। सो ये कुछ क्वेश्चंस के आपको आंसर्स लिखने हैं एंड मैं आपको बता देती हूँ कि भाई कैसे आपको करना है इसको। You can write about a stream, आपके घर के आसपास अगर स्ट्रीम है रिवर है, वेल है, पॉन्ड है या फिर लेक है आपके घर के आसपास कहीं भी, विलेज में या फिर सिटी में कहीं भी ऐसी कोई प्लेस है जहाँ पर बहुत सारा water कलेक्ट होता हो, रिवर में, वेल में, स्ट्रीम में, है ना, तो वहाँ आपको जाना है, ठीक है। और people might have use this water for drinking a long time ago. हो सकता है कि वो पानी बहुत पहले पास्ट में, है ना, ओल्डन डेज में लोग यूज करते थे उस पानी को ड्रिंकिंग के लिए, ठीक है, but now they get their drinking water from pipes that bring it from far away. लेकिन अब वो पानी हो सकता है कहीं और से आता हो, पाइप्स से पानी आता होगा, कहीं बहुत दूर प्लेस होगी वहां से पानी आता होगा, राइट। सो आपको वहीं उस प्लेस पर जाना है एंड ये सारी चीजें, ये इंफॉर्मेशन को आपको फाइंड आउट कर लेना है, ठीक है। एंड इसे नोट करना है अपनी नोटबुक में, ठीक है, कि भाई आपको जो भी इंफॉर्मेशन मिली है, है ना, उस प्लेस के बारे में वो सारी चीजें आपको आंसर में लिख लेनी है, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं एंड पेज नंबर 98 पर एक बी क्वेश्चन गिवन है, ड्रॉ टॉपिक है, ठीक है। क्या क्वेश्चन है चलिए रीड कर लेते हैं। Draw a picture of your bird bath. भाई आपको ये आपका है ना इंटरेस्टिंग टास्क आपको मिल चुका है ड्राइंग, ठीक है। सो आपको ड्रॉ करना है एक picture of your bird bath, ठीक है। बर्ड बाथ का पिक्चर आपको बना लेना है। Write the names of the birds and insects that come to drink water from your bird bath, ठीक है। बर्ड बाथ क्या होता है भाई स्टूडेंट्स? बर्ड बाथ पॉट हो सकता है या कोई ऐसा कंटेनर हो सकता है जो आप टेरेस पे रखते हो या बालकनी में या फिर अपने घर के बाहर रखते हो, जिसमें से birds, animals, insects water drink करते हो, ठीक है। तो वो बर्ड बाथ कैसा है, है ना, वो बर्ड बाथ हो सकता है कि ऐसा हो भाई कुछ। सो, आपको एक पिक्चर ड्रॉ कर लेना है, है ना, किसका पिक्चर ड्रॉ करना है स्टूडेंट्स? बर्ड बाथ का, ठीक है। And write the names of the birds. आपको कुछ बर्ड्स के नेम्स लिखने हैं या फिर कुछ इंसेक्ट्स के नेम लिखने हैं या फिर आप एनिमल्स के नेम लिख सकते हैं, ठीक है, जो आते हैं इस बर्ड बाथ के आसपास, ठीक है, टू ड्रिंक water. जब भी उनको प्यास लगती है वो पानी पीने के लिए आते हैं। तो आपने कौन सी कौन सी बर्ड्स को, इंसेक्ट्स को या फिर आपने कुछ एनिमल्स को भी ऑब्जर्व किया होगा पानी पीते हुए, तो वो कौन है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स उन सारे बर्ड्स का, इंसेक्ट्स का आपको नेम लिखना है, ठीक है, एंड पिक्चर ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है स्टूडेंट्स। बहुत ही सिंपल है, आपको पिक्चर ड्रॉ करनी है, ठीक है, साथ में आपको अच्छे से कलर भी फिल करना है। आप चाहें तो आप उसके आसपास वो बर्ड बना सकते हैं, इंसेक्ट बना सकते हैं, ठीक है। सो बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव लगेगा। Alright, so write the names of the birds. आपको बर्ड्स के नेम लिखने हैं एंड इंसेक्ट्स के नेम लिखने हैं, जो भी सारे बर्ड्स एंड इंसेक्ट्स आते हैं इस बर्ड बाथ के आसपास, ताकि वो क्या पी सके स्टूडेंट्स, पानी पी सके, राइट स्टूडेंट्स। एंड ये बहुत अच्छी एक्टिविटी है भाई, आपको स्टूडेंट्स अपने घरों के बाहर, अपने टेरेस पर या फिर बालकनी में ऐसे पॉट्स को रखना ही चाहिए, ठीक है, ताकि भाई एनिमल्स भी हमेशा हैप्पी रहे, उनको भी पानी मिलता रहे एंड वो कभी प्यासे ना रहे, ठीक है स्टूडेंट्स। हमेशा आपको ऐसे बर्ड बाथ्स भाई रखने ही चाहिए। एंड आपके आसपास नेबर, आपके आसपास बहुत सारे नेबर्स रहते होंगे, आपके फ्रेंड्स रहते होंगे नेबरहुड में, राइट। सो भाई उनको भी बोलिए, उनको भी मोटिवेट करिए एंड इन्फ्लुएंस करिए कि भाई ताकि वो सारे भी अपने घरों के बाहर क्या रख सके, ये बर्ड बाथ रख सके, ठीक है भाई, ताकि कोई भी एनिमल भी प्यासा ना रहे, है ना, सारे एनिमल्स बर्ड्स हमेशा हैप्पी रहे। एंड ये हैबिट आपको भाई अपने अंदर इनकलकेट करनी है, ठीक है। सो ज़रूर भाई दूसरों को भी बोलिएगा एंड हमेशा इस चीज़ को फॉलो करते रहिएगा। ये बहुत ही अच्छी हैबिट है भाई, इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है, एनिमल्स एंड बर्ड्स हमेशा प्यासे रहते हैं, सो हमें हमेशा ये बर्ड बाथ्स को, है ना, टेरेस पर या फिर बालकनी में या फिर घर के बाहर आप रख सकते हैं, ठीक है, एंड हमेशा रखना भी चाहिए, ठीक है। सो भाई बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है, इसे आप ज़रूर करिएगा, right. The birds and insects that come to drink water from your bird bath, ठीक है, जो भी बर्ड्स या फिर इंसेक्ट्स या फिर एनिमल्स आते हैं पानी पीने के लिए आपके बर्ड बाथ में से, कुड इंक्लूड बर्ड्स लाइक, कौन सी कौन सी बर्ड्स हो सकती है, वो स्पैरोज हो सकती है, क्रोज हो सकते हैं एंड पिजन्स हो सकते हैं। और इंसेक्ट्स कौन से कौन से हो सकते हैं, बटरफ्लाइज, बीज, ग्रास हॉपर्स, है ना। सो डिफरेंट डिफरेंट इंसेक्ट्स हो सकते हैं भाई। आपने कौन सी बर्ड्स को ऑब्जर्व किया है, आपने कौन से इंसेक्ट्स को देखा है, है ना, उनके नेम आपको ऐसे ही लिखने हैं, ये एग्जाम्पल है, ठीक है। सो बिल्कुल ऐसे ही आपको अपना आंसर को फ्रेम कर लेना है, ठीक है। चलिए ये देखिए, ये बर्ड बाथ का पिक्चर भी बना हुआ है। ऐसे ही क्रिएटिव वे में आपको अपने बर्ड बाथ का क्या बना लेना है, पिक्चर। आप चाहें तो इंसेक्ट्स एंड बर्ड्स को भी ड्रॉ कर सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगेगा, अच्छे से कलरफुल करिएगा, ठीक है। पेंसिल को शार्प करते हुए अच्छे से ड्रॉ करना है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। बहुत ही सिंपल टास्क है, आप जरूर करिएगा। एंड ये एक्टिविटी आपको रोज फॉलो भी करनी है। रोज आपको क्या करना है भाई, बर्ड बाथ रखना है अपने घर के बाहर, ठीक है। सो चलिए अब पेज नंबर 98 पे सी एक क्वेश्चन गिवन है, डिस्कस, ठीक है। अब हमें डिस्कस करना है क्या, क्वेश्चन रीड कर लेते हैं सबसे पहले। Water is very precious, भाई हम सब जान चुके हैं, है ना स्टूडेंट्स, कि भाई जो पानी है वो बहुत ज़्यादा प्रीशियस है, अनमोल है, है ना। एंड पानी का बहुत ज़्यादा महत्व है हमारी लाइफ में, है ना। सिर्फ हमारी लाइफ में नहीं भाई, water जो है इस पूरे, अ, वर्ल्ड के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, प्लांट्स के लिए, एनिमल्स के लिए, ये हमारी धरती माता के लिए, है ना भाई। अगर water यानी कि बारिश ना हो सो भाई क्रॉप्स को भी पानी नहीं मिलेगा, अगर क्रॉप्स को पानी नहीं मिलेगा सो क्रॉप्स तो बिल्कुल डाई हो जाएंगे, है ना, एकदम डेड हो जाएंगे एंड ग्रो ही नहीं करेंगे, फिर हम तक खाना कैसे आएगा, नहीं आ पाएगा ना, है ना स्टूडेंट्स। सो भाई ये पानी जो है वो सबके लिए बहुत ज़्यादा कीमती है एंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, right. So we should be cautious about how we use it. हमें हमेशा सतर्क रहना चाहिए भाई, कॉशियस रहना चाहिए कि हम कैसे पानी का यूज़ कर रहे हैं, क्या हम पानी को सही, भाई पानी का सही यूज़ कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे हैं तो हमें अवेयर हो जाना चाहिए थोड़े में ही, ठीक है। So we should not waste even a drop of water. हमें एक बूंद भी, पानी की एक बूंद भी वेस्ट नहीं करनी, ठीक है स्टूडेंट। समझ गए आप सब? मतलब आप सब भी ऐसे ही प्रॉमिस कर लीजिए कि हम सब पानी की एक बूंद भी वेस्ट नहीं करेंगे, राइट। चलिए, So discuss among yourselves and list the activities in your house or outside due to which water gets polluted or wasted. ठीक है, सो आपको एक लिस्ट तैयार कर लेनी है, आपको खुद से बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। आपके घर में ऐसी एक्टिविटीज हों, होती होंगी जिससे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट होता होगा, ठीक है, या फिर बहुत ज़्यादा पल्यूट होता होगा, गंदा होता होगा, ठीक है। जैसे कि मैं आपको एक्टिविटी बता दूं, जब कार वॉश करते हैं स्टूडेंट्स, है ना, या फिर हम कोई भी अपना व्हीकल वॉश करते हैं, तो उसमें पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। अगर आप जो व्हीकल है, अगर भाई आप बाईसाइकिल वॉश कर रहे हैं, टू व्हीलर वॉश कर रहे हैं, या फिर भाई आपकी कार वॉश कर रहे हैं, तो हम अगर पाइप से वॉश करते हैं तो पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है, राइट। अगर बस बकेट का इस्तेमाल करते हुए या मग्स का इस्तेमाल करते हुए करते, तो इससे हमें अंदाज़ा भी लग जाता है कि पानी कितना ज़्यादा भाई हम यूज़ कर रहे हैं उस कार को वॉश करने में, राइट। लेकिन अगर आप पाइप से पानी बस फ्लो करते जा रहे हैं, टैप्स ऑन है, है ना, पानी बह रहा है, सो फिर वो भाई ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा गलत है एंड इसे इमीडिएटली हमें स्टॉप करना चाहिए, राइट। सो ऐसी एक्टिविटीज़ के बारे में भाई आपको एक लिस्ट तैयार कर लेनी चाहिए, ठीक है। जो भी सारी एक्टिविटीज़ आपके घर में फॉलो होती होंगी, जैसे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा हो या पल्यूट हो रहा हो, जैसे कि भाई ब्रश करते टाइम अगर टैप्स खुले छोड़ दिए हैं तो वो एक्टिविटी भी इसमें ही काउंट होगी जिससे water बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा है, ठीक है। So how can we avoid wastage, हम पानी को वेस्ट होना कैसे, लाइक पानी का वेस्ट होना कैसे बचा सकते हैं, कैसे अवॉइड कर सकते हैं इस वेस्टेज को, ठीक है। So think of three solutions with your group and write them in your notebook. So हमें क्या करना है, तीन सोल्यूशन सोचने हैं ऐसा कि भाई हम वेस्टेज से बच सके, ठीक है। सो भाई स्टूडेंट्स हम यही सोल्यूशंस के बारे में अभी फाइंड आउट करने वाले हैं, है ना। चलिए भाई पता लगा लेते हैं कि क्या है वो सोल्यूशंस।
ऑल राइट, ठीक है। So discuss with your group, आपको भी डिस्कस करना है, आप अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं, अपने एल्डर्स से या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ भी डिस्कस कर सकते हैं कि भाई इस वेस्टेज को कैसे रोका जा सके, ठीक है। Activities both inside and outside the house that can lead to water pollution और वेस्टेज, ठीक है। अब मैं आप सबको वो एक्टिविटीज़ बताने वाली हूँ जैसे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है या फिर बहुत ज़्यादा पल्यूट होता है। ये एक्टिविटीज़ हमारे घर के अंदर होती है या फिर घर के बाहर होती है। जैसे भाई अगर कार वॉश कर रहे हैं तो वो घर के बाहर वेस्टेज हो रहा है। अगर आप ब्रश करते करते टैप्स आपने खुले छोड़ दिए तो वो आपके घर के अंदर वेस्टेज हो रहा है, राइट। सो ऐसी एक्टिविटीज़ के बारे में हमें एक लिस्ट तैयार करनी है, ठीक है। और कुछ एग्जाम्पल्स हैं। लीविंग टैप्स रनिंग, भाई हमेशा टैप्स को खुला छोड़ देना, है ना। भाई आप फेस वॉश कर रहे हैं तो आप मग में पानी भर के भी तो वॉश कर सकते हैं, ये नहीं कि आप भाई टैप्स को आपने खुला छोड़ दिया एंड अब आप बस पानी बहाते जा रहे हैं, बहाते जा रहे हैं। इससे क्या होगा स्टूडेंट्स, इससे आपको बिल्कुल भी पता नहीं चल पाएगा कि आपने कितना पानी वेस्ट कर दिया, राइट। लेकिन अगर वही आप भाई एक मग में पानी ले लें और फिर अगर आप फेस को वॉश करें सो ये भाई इससे बचा जा सकता है, है ना, एंड वेस्टेज को भी रोका जा सकता है, है ना स्टूडेंट्स। इससे हम अवेयर भी रहेंगे, है ना स्टूडेंट्स। सो भाई हमेशा हमें टैप्स को खुला नहीं छोड़ना है, है ना। Using too much water for gardening, gardening में बहुत ज़्यादा पानी इस्तेमाल कर लेना, ये चीज़ गलत है भाई। अगर हम यूज्ड पानी को रीयूज़ कर लें, जैसे कि सपोज आपकी मदर ने पोटैटोज़ को बॉईल किया है, ठीक है, अब पोटैटोज़ को बॉईल करने के लिए कुछ पानी चाहिए रहेगा, राइट। सो वो पानी जो भाई बच गया है कुकर में, जैसे कि पोटैटोज बॉईल भी हो गए और वो जो पानी बच गया है वो वापस से हम रीयूज कर सकते हैं, वो हम भाई गार्डन में वाटर कर सकते हैं प्लांट्स को, राइट। सो ऐसे क्या हो जाएगा भाई, पानी जो आपने बॉईल करने के लिए यूज़ किया था वो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा एंड रीयूज भी हो जाएगा, ठीक है। सो हम गार्डन्स में प्लांट्स को वाटर कर सकते हैं वही पानी, है ना, जो मम्मी कुकिंग में इस्तेमाल करती है। एंड इससे पानी जो है वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन, लाइक उसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन भी मिक्स हो जाए, मिक्स हो गया होगा, है ना। पोटैटोज जो बॉईल हुए हैं उसका बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन भी पानी में मिक्स हो गया होगा, राइट। सो अगर वही पानी आप प्लांट्स को डालेंगे सो इससे प्लांट्स आपके बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, अच्छे से ग्रो करेंगे एंड पानी का वेस्टेज भी नहीं होगा, ठीक है। सो भाई ये एक तरीका है कि हम रीयूज करें water को, ठीक है। सो भाई और थ्रोइंग ट्रैश इन रिवर्स, भाई आ, जो लोग विलेजेस में रहते हैं, है ना, वो लोग भाई देखते होंगे ऐसी एक्टिविटीज़ को होते हुए। भाई बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बर्तन जाकर धोते हैं नदियों के आसपास, तो वो जो केमिकल्स होते हैं डिश वॉशर में, है ना, जैसे कि जो सर्फ यूज़ किया जाता है वो सर्फ जाकर रिवर में मिक्स हो जाता है। जो लोग कपड़े धोते हैं नदियों के आसपास वो केमिकल्स भी नदी में मिक्स हो जाते हैं। या फिर जो लोग नदियों में क्या फेंकते हैं भाई, अपना गार्बेज, अपने वेस्ट थ्रो करते हैं रिवर्स में, इससे क्या होता है, वो पूरी रिवर पल्यूट हो रही है, है ना, जो पूरा नदी का पानी है वो गंदा हो रहा है। सो ये एक्टिविटीज़ को हमें इमीडिएटली स्टॉप करना चाहिए भाई, ठीक है स्टूडेंट्स। ये भाई ये सारी एक्टिविटीज़ अनहेल्दी है, है ना, हमारी बॉडी के लिए भी। इससे भाई जो एनवायरनमेंट है ये तो गंदा हो ही रहा है, जब वो पानी हमारे घरों में आएगा वो पानी हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा क्या होगा भाई, बहुत ज़्यादा ख़राब होगा, ठीक है। सो ये सारी एक्टिविटीज़ भी स्टॉप कर देनी चाहिए हमें इमीडिएटली, ठीक है। So also discuss with your group to come up with three solutions to avoid wasting water such as turning off taps tightly, है ना। सो स्टूडेंट्स हमें कभी भी जो टैप्स हैं, जो नल हैं, उन्हें खुला खुला हमेशा नहीं छोड़ना है, ठीक है। हम ट्राई कर सकते हैं कि भाई हम बकेट्स का या फिर मग्स का यूज़ करें, ठीक है। सो इससे क्या होगा भाई स्टूडेंट्स, आपके मन में भी कैलकुलेशन रहेगा कि आपने कितना पानी यूज़ किया, राइट। अगर आप ऐसे ही टैप्स को ओपन करके ब्रश करेंगे तो आपको तो पता ही नहीं चलेगा कि आपने कितना पानी वेस्ट कर दिया, राइट। लेकिन आप भाई दो मग्स फिल करके रख सकते हैं, है ना। इससे क्या होगा स्टूडेंट्स, जो वेस्टेज है वो हम अवॉइड कर सकते हैं, है ना। फेस वॉश भी अगर आप कर रहे हैं तो एक मग आप फिल करके रख लीजिए एंड उससे करिए, राइट। भाई अगर हम टैप्स को ऐसे ही ओपन रख देते हैं, ऐसे ही खुला छोड़ देते हैं, सो जो वेस्टेज है वो बहुत ज़्यादा होता है एंड हमें पता भी नहीं चलता है, ठीक है। सो हमें ट्राई करना है कि भाई जो वेस्टेज हो वो कम हो, है ना। सो हमें हमेशा जो टैप से टाइटली क्या रखना है भाई, हमेशा हमको ऑफ रखना है, ठीक है। जैसे ही हमारा यूज हो जाए हमें बार बार ऐसे टैप्स को ऑन नहीं करना है भाई। आप मग्स फिल कर लीजिए, बकेट्स फिल कर लीजिए एंड टैप्स को टाइटली ऑफ कर दीजिए, ठीक है। Using a watering can instead of a hose for plants, ठीक है। सो भाई मैंने जैसे बताया कि हम पाइप्स का इस्तेमाल करते हैं अगर प्लांट्स को water करने के लिए या फिर कार वॉश करने के लिए, बाइसिकल वॉश करने के लिए, इससे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है, ठीक है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप एक कैन को फिल कर सकते हैं, ठीक है। आप एक कैन फिल कर लीजिए, उसी कैन का जो उस कैन में जितना भी water है आप वही यूज़ करिए, ठीक है। सो भाई आप कैलकुलेटेड water ही यूज़ करिए। ऐसे अगर हमारे जो पाइप से हम कार वॉश करेंगे या फिर प्लांट्स को हम water देंगे, इससे पानी बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो स्टूडेंट्स और not littering near water sources, हमें बिल्कुल भी लिटर नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी जो गार्बेज है ना इधर उधर थ्रो नहीं करना चाहिए, पॉन्ड्स के आसपास, रिवर्स में या फिर लेक्स में water बिल्कुल भी नहीं थ्रो करना चाहिए, ठीक है। So students write down the three solutions your group come up with in your notebook. So students आपको भी ऐसे ही तीन सॉल्यूशंस के बारे में सोचना है। जैसे मैंने बताया we can reuse the water, we can use bucket, है ना, instead of turning on the taps.
ठीक है। सो, भाई आप अगर कंटिन्यूसली टैप्स को ऑन रखेंगे सो भाई वाटर वेस्ट होगा, बकेट या मग्स का यूज करिए। ऑलराइट स्टूडेंट्स, तो भाई आपको भी ऐसे थ्री सॉल्यूशंस के बारे में सोचना है, ठीक है। अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं, अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं एंड वो थ्री सॉल्यूशंस आपको नोट करने हैं, ठीक है। सो ऐसे ही आप नोट कर लेंगे, ठीक है। जैसे मैंने बताया भाई रीयूज द water, आप जो भी पानी, जो भी पानी यूज हो रहा है किचन में वाइल कुकिंग, वो पानी हम प्लांट्स में डाल सकते हैं, है ना स्टूडेंट्स। सो ऐसे रीयूज भी हो रहा है एंड वेस्टेज भी नहीं हो रहा है water का, ठीक है। सो आप भी ऐसे सॉल्यूशंस के बारे में सोचिए, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है सर, मेरी भी हेल्प हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट्स। भाई आपके पास क्या आइडियाज है जरूर बताइएगा मुझे। एंड इसी के साथ हमारी एक्सरसाइजेस ओवर हो चुकी है। आपको क्या करना है, अपना स्कोर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। एंड आप मुझे प्लीज कुछ आइडियाज बताइएगा कि हम कैसे वेस्टेज, water का वेस्टेज अवॉइड करें, है ना। तो स्टूडेंट्स अब आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है। ये टास्क है आप सबके पास, जितने स्टूडेंट्स वॉच करें जल्दी से वीडियो को लाइक करो, ठीक है। एंड शेयर करो वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ करिए, है ना। तो चलिए अब Magnet Brains को कर लो सब्सक्राइब। Magnet Brains आप सभी को हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये टॉप कोर्सेज आप सभी के लिए अवेलेबल हैं, जैसे इंग्लिश एंड हिंदी मीडियम। सबसे पहले भाई CBSE बोर्ड जो है आपको इंग्लिश मीडियम में मिल जाएगा एंड ये फाइव अदर स्टेट बोर्ड्स आपके हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, ठीक है। जैसे Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. Vedic maths and spoken English ये तो फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज हैं जिसमें डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। क्रैश कोर्स आपको फुल एग्जाम टाइम में कवर करवाया जाता है, ठीक है। ये रहे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp, यहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। ऑलराइट, तो स्टूडेंट्स इसके साथ साथ ये रहा Magnet Brains का एप्लीकेशन एंड ये रही वेबसाइट, इसे भी विजिट कर लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा कि भाई कोई भी चीज़ मिस ना हो जाए। ऑलराइट, इसके साथ आपको मिल जाएगा E-Notes एंड ई बुक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना मत भूलिएगा। ऑलराइट, फिर मिलेंगे ऐसी मजेदार वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए आपको क्या करना है, हमेशा खुश रहना है, मुस्कुराते रहना है। Keep learning.